AIR FM gold सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज पर कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत है प्रायोजित कार्यक्रम Kisan Ki Baat.
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं अठारह से चालीस वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना, अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
स्वागत है आप सभी किसान भाइयों का हमारे आज के विशेष कार्यक्रम Kisan Ki Baat में, जिसमें हर दिन हम लेकर आते हैं एक नए विषय को और उस पर अपने एक्सपर्ट से हम विस्तार से चर्चा भी करते हैं। और आज भी हम एक नए विषय के साथ आपके समक्ष उपस्थित हैं। और श्रोताओं, मैं हूं रजनी और मेरे साथी हैं मेरे साथ और हम दोनों आप लोगों का करते हैं स्वागत।
अमित तेवतिया।
स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में। तो अमित जी, आज हम किस विषय पर बात करेंगे, मैं चाहूंगी आप हमारे श्रोताओं को बताएं।
रजनी, हमारे श्रोता प्रतिदिन हम कृषि के क्षेत्र में अग्रसर रहें, विश्व में अग्रणी रहें, आगे बढ़ते रहें, इसी कामना के साथ हमारे कार्यक्रम को बड़े मन से सुनते हैं कि न जाने आज कौन से विशेषज्ञ हैं, कौन से डॉक्टर्स हैं, कौन वैज्ञानिकों को आज आमंत्रित किया गया होगा, आखिर किससे मुलाकात होगी, एक उत्सुकता मन में बनी होती है।
जी। जी। जी अमित जी, और आज का विषय तो इतना वृहद है कि हम बता दें कि इससे ना सिर्फ किसान और युवा किसान, यहाँ तक कि हमारे जो अन्य युवा वर्ग है वो भी बहुत ही प्रभावित होंगे और उन्हें भी रोजगार के नए आयाम अपने सामने दिखेंगे।
बिल्कुल आपने सही कहा कि हम कहते हैं कि कृषि भारत की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है, तो आखिर हमें इस रीढ़ में अपना योगदान करने का अवसर क्यों नहीं मिलता?
जी।
आज इसी विषय को ध्यान में रखते हुए हमने कोशिश की है कि हमारे और भी युवा जो सीधे सीधे कृषि से ना जुड़े हों, वो कृषि पढ़कर, Agriculture पढ़कर अपने देश के किसानों की सेवा करें, इस क्षेत्र को इतना वृहद कर दें कि हम दुनिया में अग्रणी खड़े रहें और पूरी दुनिया हिंदुस्तान के युवाओं को सलाम करे।
जी।
आज एक ऐसा ही विषय लेकर के हम हाजिर हैं कार्यक्रम Kisan Ki Baat में। साथियों, कृषि में शिक्षा और रोजगार के अवसर।
जी, और इस पर आप हमारे विशेषज्ञ हैं doctor R N Padaria, professor एवं अध्यक्ष कृषि विस्तार संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान पूसा, नई दिल्ली से। स्वागत है डॉक्टर जी आपका।
नमस्ते।
और अब हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं अमित जी, और चूंकि हम समय बिल्कुल भी आज मतलब वेस्ट नहीं करते हुए इस विषय पर ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी अपने श्रोताओं तक पहुंचाएं, इसके लिए आप पहला प्रश्न चाहें तो हमारे एक्सपर्ट से हम पूछ लें।
बिल्कुल रजनी, पहला प्रश्न हम तो पूछेंगे ही, हम ये भी कोशिश करेंगे कि जो हमारे देश का युवा है, जो यदि अपने मन में कोई ऐसी शंका है, कोई ऐसा प्रश्न है, वो पूछना चाहता है, तो वो सीधे सीधे हमारे स्टूडियो से जुड़ सकता है।
जी। जी।
करना केवल इतना है कि अपना मोबाइल उठाएं और नंबर घुमा दें। आप जो हमारे दिल्ली के बाहर के श्रोता हैं वो शून्य एक एक डायल करें, उसके बाद में दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक डायल करें। सीधे हम आपकी बात कराएंगे अपने डॉक्टर साहब से, जो कि आपको जवाब देंगे कृषि में शिक्षा और रोजगार के अवसर को लेकर।
और सबसे ज़रूरी बात यह है कि जो आज का विषय है वो, वो आप एक बार फिर से सुन लें, कृषि में शिक्षा और रोजगार के अवसर। इस विषय पर किसी भी तरह की जानकारी या सुझाव आप हमारे एक्सपर्ट से ले सकते हैं। हमारे फोन लाइन खुले हैं। स्वागत है आपका। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहला प्रश्न जो जहन में आ रहा है वो यही है कि कृषि शिक्षा का जो स्तर और स्थिति है आज के समय में वो किस तरह का है और इसकी गुणवत्ता को बेहतर बनाने के लिए हम क्या कुछ प्रयास कर सकते हैं?
जी, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और सामयिक प्रश्न है। जैसा कि हम लोगों ने देखा पिछले दो साल से पूरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोरोना संक्रमण के कारण जो खाद्यान्न सुरक्षा थी, पोषण सुरक्षा थी, उसको आधारभूत मानते हुए अभी हम लोग की जो नीति है उसमें बदलाव की गई है और ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को प्रोत्साहित किया जा रहा है कि अच्छे उत्पादन करें ताकि देश में जो खाद्यान्न सुरक्षा और पोषण सुरक्षा बनी रहे।
जी। जी।
तो ये तो बात रही कि किस प्रकार से अधिक से अधिक उत्पादन किया जाए, लेकिन यदि हम युवाओं की ओर से प्रश्न पूछें तो डॉक्टर साहब हम जानना चाहेंगे कि हमारे जो युवा हैं वो आखिर कृषि की जो पढ़ाई है उसको क्यों चुने, क्या इसका महत्व है?
बहुत ही अच्छी बात है। अक्सर देखा गया है कि हमारे जो अभिभावक होते हैं या माता पिता होते हैं, बच्चों को ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं कि वो इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, या जो आजकल आधुनिक तकनीक जो कंप्यूटर से संबंधित शिक्षा है उस पर ज़्यादा लोग उनको मनोबल बढ़ाते हैं।
जी।
जी।
कृषि को अक्सर जो समाज में एक जो अच्छा दर्जा होना चाहिए उसके लिए सोच में बदलाव की आवश्यकता है।
आज ऐसा नहीं है कि कृषि में अन्य विज्ञान की उसमें समागमता नहीं है। अगर किसी बच्चे में अच्छी रुचि है भौतिक शास्त्र के प्रति तो उसका भी इस्तेमाल बड़े पैमाने पर कृषि में किया जा रहा है। खासकर अगर देखें कि जो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट से जो हमारा डाटा आता है, जो आंकड़ा आता है, उसमें जो भौतिक शास्त्र में रुचि रखने वाले बच्चे कृषि में बहुत अच्छा योगदान कर सकते हैं।
जी।
आज जो भी हमारे जो फसल बीमा योजना है उसके लिए जो हमारा आकलन होता है ये सैटेलाइट के माध्यम से होता है। और आजकल जो देखा जा रहा है कि किस तरह से स्मार्ट Agriculture की, स्मार्ट कृषि की बात की जाए, उसमें ड्रोन का इस्तेमाल करने के लिए भारत सरकार की तरफ से ये नीति बनाई गई है।
जी।
तो यहाँ भी वैसे बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा अवसर है कि अपने भौतिक शास्त्र की भौतिक शास्त्र में ली गई विद्या इसमें कामयाबी के रूप से इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी तरह से जिन बच्चों को आ, देखा गया है कि रसायन शास्त्र में बहुत रुचि है, तो अभी देखेंगे कृषि में सबसे ज़्यादा जो अच्छी बात है या गंभीर समस्या भी है वो मिट्टी से लेकर के है।
जी।
भारत सरकार की तरफ से सॉइल हेल्थ कार्ड मिशन चला गया, मृदा कार्ड चला गया, और मृदा को बचाने के लिए उसमें ऐसे तकनीकों की ज़रूरत है कि वो ज़्यादा सुरक्षित रहे और ज़्यादा पैदावार भी दे।
जी।
तो ये जो रसायन शास्त्र में रुचि रखने वाले बच्चे अगर सोचेंगे कि उनका सिर्फ लेबोरेटरी के दूसरे माध्यम में उनके लिए अच्छा करने का अवसर है, ऐसा नहीं है।
जी।
अगर वो कृषि में आते हैं तो बहुत अच्छा काम रसायन शास्त्र के माध्यम से मृदा के रूप में, मृदा विभाग में भी काम कर सकते हैं। और यहाँ पर जो, जो मौलिक रूप से जिन तत्वों की जरूरत होती है मृदा को सुरक्षा करने के लिए, उसमें जितने भी तरह के जो आप रसायन शास्त्र के जो आप अध्ययन करते हैं सिद्धांत, ये सब भी इसमें बहुत अच्छे तरह से इस्तेमाल होता है।
जी।
उसी तरह से अब बायोटेक्नोलॉजी जो एक विषय उभर करके आ रहा है, तो खासकर देखा गया है कि मेडिकल साइंस में जो चिकित्सा में जाते हैं वहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी की बात होती है, जो नए नए जो आजकल वैक्सीनेशन बनते हैं या दवा बनती है, कृषि में भी इसका बहुत अच्छा इस्तेमाल हो रहा है।
जी। जी।
खासकर वैसे पौधों को विकसित करना, उनके प्रजातियों को विकसित करना जिसमें वो गुण उपलब्ध हों जो सामयिक हों, खासकर जैसे कि मौसम में बहुत बदलाव आ रहा है, जहाँ बहुत सूखा हो रहा है या बहुत ज़्यादा कीट का प्रकोप हो रहा है, तो क्या हम वैसे जीन को निकाल करके उन पौधों में उनकी अवरोधक क्षमता बढ़ाएं।
जी। जी।
ये विज्ञान जो बायोटेक्नोलॉजी का, इसके आधार पर पौधे विकसित किए जा रहे हैं। तो इसका मतलब है कि जो अच्छे मूलभूत जो विज्ञान थे उसका इस्तेमाल कृषि में किया जाता है।
जी।
आजकल बच्चों में सिर्फ यही होता है कि क्या कृषि वही चीज़ है जहां हम अपने हाथ मिट्टी से गंदा करते हैं, पानी से पैर गीला करते हैं, ऐसा सिर्फ खेत पर देखने से ही नहीं होता, ये आप देखेंगे इसके पीछे जो नए तकनीक का सृजन होता है, चाहे आजकल मिट्टी को समतल बनाने के लिए लेजर लेवलिंग की जरूरत पड़ती है, तो लेजर लेवलिंग के प्रिंसिपल्स क्या हैं, तो
जी, जी, जी। जी। जी।
जी।
वो देखेंगे तो कृषि अभियंत्रणा Agriculture इंजीनियरिंग कहते हैं, उनके लिए भी ग्रेजुएट तैयार होते हैं। बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां Agriculture इंजीनियरिंग की उपाधि दी जाती है, वो नए नए ट्रैक्टर का विकसित करने में काम करते हैं, नए नए सीड को ड्रिलिंग करने, कैसे उसकी बुआई हो, कैसे कटाई हो, उसके लिए जो नए नए मशीन है उसके आविष्कार करते हैं, वहाँ उनकी ज़रूरत पड़ती है। खासकर उसी तरह से आप देखेंगे नए पौधों को विकसित करने के लिए जेनेटिक्स का है, साइटोजेनेटिक्स का है।
जी।
ये जो बच्चे बायोलॉजी में पढ़ते हैं प्लस टू तक में, उनको लगता है कि इसमें पता नहीं ये अवसर होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल है। आप देखेंगे जिस तरह से आजकल मैपिंग की जाती है, कौन सा फसल और कौन सी उसकी प्रजाति ज़्यादा उपयुक्त होगी जलवायु परिवर्तन के प्रति,
जी जी।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो वो उसकी जो क्षमता है और उसका जो जो उसका मेकअप है वो इसी आधार पे की जाती है। तो इन बच्चों को इस तरह के जो नवीन चीज़ आ रही है विज्ञान में, इनका जानकारी और उसका कृषि में उपयोग करके आगे बढ़ा सकते हैं।
जी।
डॉक्टर साहब, वास्तव में सबसे पहले तो मैम को बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने ये प्रश्न पूछा और फिर आपके जो आपने जवाब दिया, जो आपने उत्तर दिया, वास्तव में निश्चित रूप से मैं तो बहुत रोमांचित हूं और मैं समझता हूं कि हमारे जितने भी श्रोता हैं जो आज इस वर्ग से जुड़े हैं या जो हमें सुन रहे हैं, वो इतने प्रभावित होंगे कि वो जान गए होंगे कि जो कृषि की आज आपने वास्तविक परिभाषा दी कि जिससे अंतरिक्ष तक लेकर के जैसे विस्तार विज्ञान का था, वही विज्ञान आज कृषि के क्षेत्र में है।
जी। <laughs> जी जी। बिल्कुल अमित जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल अमित जी।
और हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे इस शाखाओं से जुड़े, चाहे वो भौतिक विज्ञान की है, रसायन विज्ञान की है, जीव विज्ञान की है, तकनीक से लेकर के प्रत्येक क्षेत्र में आज कृषि अग्रसर हो रही है, सरकार साथ दे रही है।
जी जी।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतना एक बेहतरीन जवाब देने के लिए।
जी।
और अब तो हम यही पूछना चाहेंगे कि अभी परीक्षाएं चल रही थी बच्चों की, ट्वेल्थ की परीक्षाएं हुई हैं, जब इतना बड़ा विस्तार हुआ है इस क्षेत्र का, तो बच्चे प्रत्येक क्षेत्र में आना चाहते हैं, वो कैसे दाखिला ले सकते हैं, कौन कौन से संस्थान हैं, क्या प्रक्रिया है यहाँ आगे की पढ़ाई करने के लिए Agriculture के क्षेत्र में?
कृषि का जागरूकता बढ़ाने के लिए कई तरह के प्रावधान किए गए हैं। खासकर स्कूली शिक्षा में भी कुछ अध्याय रखे गए हैं कृषि के संबंधित,
जी।
जी।
ताकि नए बच्चों में इस तरह की जागरूकता होनी चाहिए कि आखिर घर में जो खाना प्लेट में माँ बना के सजाती है वो आता कहाँ से है।
बिल्कुल।
जी जी।
बहुत बच्चों को ये पता नहीं कि धान या गेहूं जो हमारे प्लेट में सजता है उसके बने हुए उत्पाद कहाँ से आ रहे हैं।
जी जी।
तो अगर उसके बारे में जानेंगे तो उसके बारे में सोचेंगे और समाज के प्रति समर्पित भी होंगे। आज हम किसानों को अन्नदाता इसलिए कहने लगे, जब कुछ नहीं मिलता है तो खाने के लिए तो आवश्यकता होती है हर घर में, और उसको पूरा करते हैं अन्नदाता।
बिल्कुल। जी। जी जी।
जो एक अन्नदाता होता है वो अपना रूखी सूखी खा करके भी या वस्त्र हो ना हो, लेकिन बच्चे को आगे पढ़ाई के लिए सोचता है।
बिल्कुल।
तो बच्चे आगे पढ़ के फिर उनको भी सोचना चाहिए क्या जहाँ से हमारे माता पिता ने इतना कर्मठता से हमें पढ़ा लिखा, उनके जो Rozgar हैं उसमें हम क्या नया परिवर्तन ला सकते हैं।
जी।
आपको मालूम होगा कि बहुत सारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स अपने नौकरी को छोड़ करके, विदेशों में नौकरी छोड़ करके वापस कृषि जगत में आए और अच्छा काम करके अपने को एक एंटरप्रेन्योर बनाए, उद्यम बनाए, साथ ही साथ आसपास के किसानों के जागृत किया और उनको आगे बढ़ाने के लिए भी काम किया। अब प्रश्न होता है कि कौन से बच्चे इसमें आए और कैसे इसमें आगे शिक्षा ले सकते हैं। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि कई तरह के इसमें विषय हैं। ये ये बहुआयामी कृषि जो है एक बहुआयामी विषय है। इसमें आप चाहें तो कृषि के संबंधित में जिसको हम लोग कहते हैं कि फसल विज्ञान के बारे में जान सकते हैं। उसी तरह से कुछ होता है फसल में भी एक होता है जैसे धान, गेहूं, इस तरह के फसल हुआ। कुछ जो हमारे साग सब्जी फल हैं उसके लिए हॉर्टिकल्चर कहते हैं उसको, तो हॉर्टिकल्चर का विषय पढ़ सकते हैं। उसी तरह से कुछ लड़कियां जो अच्छा हुनर रखती हैं खाना बनाने के लिए या कपड़े के डिजाइनिंग के लिए, तो कम्युनिटी साइंस का विषय है।
जी।
उसी तरह से देखेंगे कि जो मत्स्य पालन है उससे आजकल बहुत सारे Rozgar अवसर हो रहे हैं, तो मत्स्य पालन का है। डेयरी का व्यवसाय है जो बच्चे आजकल गाना हर समय सुनते रहते हैं मदर डेयरी के बारे में, वो जो दूध उत्पादन है वो भी एक अपने आप में अच्छा, अच्छा विषय है, उसमें भी आगे शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। उसी तरह से जो खाद्यान्न का आजकल प्रसंस्करण हो रहा है, लोग मैगी ज़्यादा खाना पसंद कर रहे हैं, चिप्स ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, तो कैसे प्रसंस्करण होता है, तो फूड प्रोसेसिंग एक नया अच्छा विषय है, उस पर भी जा सकते हैं। बायोटेक्नोलॉजी के लिए है, कई बार बच्चों ने टीवी में देखा होगा कि रेशम उत्पादन करते हैं जो, उसमें कैसे हम हुनर पाएं या शिक्षा पाएं, तो सेरीकल्चर में जा सकते हैं। तो कई उससे जुड़े व्यवसाय भी हैं, मैं आगे इस पर बात करूंगा, लेकिन कई विषय हैं जिस पर आप अपने आप को एडमिशन ले सकते हैं, प्रवेश ले सकते हैं। इसके लिए भारत सरकार ने कई जो है राज्य स्तर पर यूनिवर्सिटी बनाए, विश्वविद्यालय बनाए, जिसको राज्य राज्य कृषि विश्वविद्यालय है। उसी तरह से भारत सरकार का सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी है, तीन सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी हैं और लगभग 75 से 80 जो कृषि विश्वविद्यालय हैं जिसमें बच्चे एडमिशन ले सकते हैं। कहाँ से एडमिशन लेंगे? पहला तो उनको यूजी करना पड़ेगा, अंडर ग्रेजुएट का प्रोग्राम जो स्नातक छात्र का है, उसमें दो तरह के आपको एंट्रेंस टेस्ट होते हैं, प्रवेश परीक्षा। पहला होता है जो राज्य स्तर पर उनके विश्वविद्यालय स्वयं खुद करते हैं या राज्य स्तर पर उनके होता है, लेकिन किसी भी विश्वविद्यालय में बच्चों का एक ही जगह का ना पढ़े और जगह के भी बच्चे आएँ ताकि एक दूसरे के बारे में जानें समझें, इसलिए 15 से 20 प्रतिशत सीट जो है वो बाहर के राज्यों के बच्चों के लिए भी खुला रहता है। तो वो जो सारे राज्यों का एक राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा ली जाती है वो ICR से, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, वो परीक्षा लेती है और खासकर अभी वो मई का शुरू हो गया है तो उसमें आवेदन अपना भर सकते हैं और जून के माध्यम में ऑनलाइन टेस्ट होता है, नेशनल टेस्ट एजेंसी इसका टेस्ट लेती है।
उसमें परीक्षा में पास करके जैसा जैसा रैंकिंग होता है उसके हिसाब से काउंसलिंग करके दूसरे राज्यों में आपको वहाँ एडमिशन मिल जाएगा।
जी जी जी।
लेकिन जो बच्चे अपने राज्य में पढ़ना चाहते हैं तो उनके राज्य में जो कृषि विश्वविद्यालय है उन्होंने भी अपना एक प्रावधान रखा है कि एक प्रवेश परीक्षा करते करते हैं, उसमें पास करके उसको चयन करते हुए वहाँ पर आप अपना दाखिला ले सकते हैं।
जी।
ये तो हो गया अंडर ग्रेजुएट का। एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्राप्त करने के बाद आपके रास्ते दो तरफ खुलते हैं।
जी।
एक तो आप उच्च शिक्षा की तरफ जाएं, उस उच्च शिक्षा के लिए आपको चाहे तो या मास्टर्स करना पड़ेगा, जिसे एमएससी कहते हैं, स्नातकोत्तर कहते हैं, और उसके बाद आप पीएचडी भी कर सकते हैं।
जी जी।
ये रास्ता आपको ले जाएगा शिक्षा, उच्च शिक्षा के प्रति। तो इसके प्रति आप देखेंगे कि क्या क्या आपके Rozgar के अवसर खुलते हैं। एक तो आपका सीधा है कि शिक्षा में जा सकते हैं, आप असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, एसोसिएट प्रोफेसर, प्रोफेसर, इस तरह से डीन और वाइस चांसलर तक आप बढ़ सकते हैं और आगे भी जा सकते हैं।
जी।
दूसरा हो सकता है कि आप शोधकर्ता बन सकते हैं। अगर आपने मास्टर्स की डिग्री ले ली, एमएससी कर लिया और पीएचडी कर लिया, तो आईसीआर जो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है वो एक परीक्षा निकालती है ARS, agriculture recruitment agriculture research service और Agriculture साइंटिफिक रिक्रूटमेंट बोर्ड है, वो इसको चयन करने के लिए बोर्ड बनाया गया है।
जी। जी।
आप इसके माध्यम से आईसीआर के जो विभिन्न संस्थान हैं वहाँ पर एक वैज्ञानिक के रूप में नौकरी प्राप्त कर सकते हैं, या राज्य सरकार के जो अपनी यूनिवर्सिटी हैं, अपने विश्वविद्यालय हैं, वहाँ पर आप या तो शोधकर्ता या असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर जा सकते हैं। ये उच्च शिक्षा के माध्यम से। दूसरा है कि अगर आप चाहें कि और दूसरे तरह का डेवलपमेंट वाला आपका नेचर है कि मैं थोड़ा प्रशासनिक वाले में जाऊं, तो कृषि विज्ञान केंद्र है। कृषि विज्ञान केंद्र हर जिले में बना हुआ है और 700 से अधिक कृषि विज्ञान केंद्र अपने देश में, हर जिला में तो एक है ही, बहुत सारे जो बड़े जिले हैं वहाँ पर दो दो कृषि विज्ञान केंद्र भी हैं।
जी।
तो वहाँ भी आपको एक जो सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट की नौकरी होती है, उसमें आप कृषि अगर स्नातक हैं या उसमें आप स्नातकोत्तर डिग्री लिए हैं तो आप उसमें जाकर के नौकरी प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
तो ये तो हुआ कि एक सीधा रास्ता आप अपना लें जिसमें कि उच्च तरह के जो नौकरी है उच्च शिक्षा के साथ प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
अगर चाहें कि स्नातक के माध्यम से और हम कहाँ जा सकते हैं, तो हर स्टेट में, हर राज्य में डिपार्टमेंट ऑफ Agriculture है, जिसमें कहते हैं कि राज्य कृषि विभाग।
जी।
और राज्य कृषि विभाग में भी कृषि का विभाग अलग है, डेयरी का विभाग अलग है, उसी तरह से वानिकी का विभाग अलग है, सेरीकल्चर का विभाग अलग है। तो वहाँ पर आप ब्लॉक लेवल से होते हुए जिला स्तर और राज्य स्तर पर आप अपने नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। तो जिसको कहते हैं Agriculture डेवलपमेंट ऑफिसर कहते हैं या ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर कहते हैं, या इसी तरह से आगे जाएंगे तो आगे अगर पदोन्नति होती है तो आप एसोसिएट डायरेक्टर Agriculture बन सकते हैं, या जॉइंट डायरेक्टर Agriculture बन सकते हैं, या असिस्टेंट डायरेक्टर Agriculture बन सकते हैं। और आगे बढ़ेंगे तो डिस्ट्रिक्ट Agriculture ऑफिसर, जिला कृषि अधिकारी बन सकते हैं। इससे भी आगे बढ़ते हुए आप जो राज्य स्तर की जो प्रशासनिक प्रणाली है उसमें भी अपने आप को पद पा सकते हैं। इस तरह से आप देखेंगे तो ये तो हुआ कि जो पब्लिक सेक्टर यानी कि भारत सरकार या राज्य सरकार की तरफ से राजकीय नौकरी हुई। अब प्राइवेट सेक्टर भी बहुत अच्छा आगे आ गई है। बहुत सारी कंपनीज हैं, जैसे बीज की कंपनियां हैं, रासायनिक की कंपनियां हैं, वहाँ भी आप कई तरह के नौकरी प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
अब उसमें दो तरह की बातें हो सकती हैं, या तो आप कृषि स्नातक हैं तो सीधा उसमें जैसे वो जो नियुक्ति करते हैं सीड ऑफिसर का है, बीज अधिकारी हो गए, निरीक्षण अधिकारी हो गए, इस तरह से अधिकारी का वर्ग प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
लेकिन कुछ कंपनियां ऐसे हैं जो मार्केटिंग या सेल्स के वितरण के लिए चाहते हैं, तो आप कृषि से जुड़े हुए जो मैनेजमेंट प्रोग्राम है, एमबीए प्रोग्राम या masters in agri business management, इस तरह का अगर कोर्स कर लेते हैं तो एग्री बिजनेस मैनेजमेंट करने के लिए जैसे बच्चे आईआईटी इंजीनियरिंग करने के बाद वो चाहते हैं कि मैं एमबीए कर लूँ और आईआईएम के आईआईएम अहमदाबाद वगैरह का जो अपना वो उत्साह रखते हैं कि मैं वहाँ जाके अध्ययन करूँ, तो आईआईएम अहमदाबाद हुआ या आईआईएम लखनऊ हुआ, वो Agriculture में भी एग्री बिजनेस मैनेजमेंट की डिग्री देते हैं।
जी। जी।
उसी तरह से मैनेज है National Institute of Agriculture Research Management, जो वहाँ पर एग्री बिजनेस की डिग्री देती है। उसी तरह से नार्म है आईसीआर की तरफ से, National Academy of Research Management, वहाँ भी ये एग्री बिजनेस की डिग्री दी जा सकती है। तो अब आप एग्री बिजनेस कर लिए तो बड़े बड़े कंपनियों में बड़े बड़े अधिकारी की नौकरी आप प्राप्त कर सकते हैं। तीसरा आ जाता है सर्विस सेक्टर। सर्विस सेक्टर में खासकर आप इस तरह की सेवाएं प्रदान करने वाली हैं, जैसे बहुत सारे एनजीओ हैं, स्वयं सेवा संस्था है, वो भी चाहती है कि चाहे कृषि का क्षेत्र हो, चाहे डेवलपमेंट का सेक्टर हो, उसमें वो कृषि स्नातक को प्रेफर करते हैं, होम साइंस की लड़कियों को प्रेफर करते हैं, ताकि जैसे कि गांव में देखेंगे आंगनबाड़ी है और न्यूट्रिशन या पोषण से संबंधित महिलाओं की समस्याएं, इस तरह का अगर कोई आ, सेवा प्रदान करना चाहे कोई स्वयं सेवा संस्था, तो वहाँ पर इस तरह के स्नातक की आवश्यकता होती है, तो वहाँ भी आप अपने अच्छी से अच्छी नौकरी प्राप्त कर सकते हैं।
डॉक्टर साहब, ये तो आपने चर्चा की कि युवा वर्ग या जो बच्चे अभी पढ़ाई कर रहे हैं और आगे आ रहे हैं वो कृषि को चुनकर उसमें कैसे अपने Rozgar की संभावना बढ़ाते हैं, कैसे उसको अपना करियर बनाएं। एक बहुत अहम सवाल ये यहाँ पे आ रहा है कि जो लोग किसानी में हैं अभी, जैसे कि वो 40-50 के आसपास आ गए हैं और अब उनको पढ़ने की इच्छा नहीं है और बहुत पढ़े लिखे भी नहीं है, लेकिन चाहते हैं कि मैं कुछ जानूं Agriculture के बारे में, कुछ समझूं उसके बारे में, उससे थोड़ा शिक्षित हूँ, कुछ जानूं, तो ऐसे लोगों के लिए कैसे वो कृषि शिक्षा में क्या कर सकते हैं? आप उनके मतलब हमारा केंद्र जो है कृषि अनुसंधान केंद्र, उनके लिए क्या करता है? क्या कोई प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाता है या फिर डिप्लोमा करवाता है, या फिर जो घर बैठे चाहते हैं कि हम Agriculture में कुछ शिक्षित हो जाएं, कुछ डिप्लोमा कर लें, कुछ कोर्स कर लें, उनके लिए क्या संभावनाएं हैं?
कृषि एक ऐसा, जैसे मैंने कहा है कि विस्तृत विषय है और इसमें सिर्फ वही बच्चे जो एजुकेशन प्राप्त करें, चाहे स्कूल में, उन्हीं के लिए हम लोग केंद्रित नहीं रहते। खासकर इसमें एक अलग विषय है जिसको कहते हैं वोकेशनल एजुकेशन, उद्यमी से जुड़ा हुआ या Rozgar से जुड़ा हुआ क्या शिक्षा हो सकता है। तो खासकर जो स्कूल से ड्रॉप आउट बच्चे हैं या किन्हीं किन्हीं कारण बस आगे पढ़ाई नहीं कर पाए, उनके लिए हो, चाहे महिलाएं हों या युवतियां हों या जो किसान खेती कर रहे हैं और उनकी उम्र आगे निकल गई है, उनके लिए भी ये वोकेशनल एजुकेशन का जो कोर्स है, इसके लिए हम लोग प्रयास करते हैं। और इसके लिए कृषि विज्ञान केंद्र जो है, कृषि विज्ञान केंद्र पर वोकेशनल एजुकेशन के लिए कुछ प्रशिक्षण किए जाते हैं जिससे वो उद्यमी बन सकें। जैसे किसी को अगर मान लीजिए कि रेशम की खेती करके आगे बढ़ना, Rozgar बनाना है, या किसी को कपड़ा सिलाई करके Rozgar आगे बढ़ाना है, या किसी को मधुमक्खी पालन करके करना है, तो इस तरह का जो प्रशिक्षण कई स्तर पर होते हैं, चाहे कम अवधि का हो, पंद्रह दिन के हो या दो महीने की हो, तीन महीने की हो, जैसा जैसा लोगों की जरूरत होती है उस तरह से वोकेशनल एजुकेशन प्रोग्राम बना करके लोगों को प्रशिक्षित प्रशिक्षित किया जाता है ताकि वो Rozgar प्राप्त कर सकें।
जी। जी। ये बहुत ही अच्छी जानकारी डॉक्टर साहब आपने दी है। और अमित जी, अब वक्त है कि हम एक छोटा सा अंतराल ले लें।
अरे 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 अरे, क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना, मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है। और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी, शुद्धता झलकती थी। हाँ, माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी। अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं, आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं, खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं।
सच है?
रे बेटे, <laughs> एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं। हाँ।
ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
और स्वागत है आप सभी का। कार्यक्रम चल रहा है Kisan Ki Baat और Kisan Ki Baat में अब जान लेते हैं मौसम का हाल।
आए हैं लेकर मौसम अनुमान, सुन लो भैया देकर ध्यान।
एक पश्चिम विक्षोभ जम्मू कश्मीर पर के आसपास के क्षेत्र में बना हुआ है और एक प्रेरित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र मध्य पाकिस्तान और आसपास के क्षेत्र पर भी बना हुआ है और एक ट्रफ रेखा पंजाब से बांग्लादेश तक हरियाणा, दक्षिण उत्तर प्रदेश, दक्षिण बिहार और पश्चिम बंगाल होते हुए जा रही है। और अगले 24 घंटों में अगले दो तीन दिनों के लिए भी अंडमान निकोबार इस समूह में भारी बारिश की संभावना है और समुद्र में ऊंची लहरें उठेंगी और तेज हवाएं भी चल सकती हैं। पूर्वोत्तर भारत, उत्तर पश्चिमी हिमालय, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के सिक्किम भागों और तमिलनाडु में केरल के केरल के आसपास के जगहों में भी भारी बारिश हो सकती है। जम्मू कश्मीर, बलिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों और कर्नाटका और तेलंगाना में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। और पंजाब, हरियाणा, उत्तर राजस्थान, दिल्ली और पश्चिम उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में धूल भरी आंधियां और गरज के साथ हल्की बौछारें पड़ने की संभावना है। तो ये था आज के मौसम का हाल, लेकिन आपके किचन के बजट में क्या उलट पलट हो सकता है उसके लिए हम आपको ले चलेंगे अमित जी के पास। तो अमित जी, अब आप इशारे समझ रहे हैं?
आओ करें अब मंडी की चर्चा, फल सब्जी पर कितना खर्चा।
तो श्रोताओं, Kisan Ki Baat कार्यक्रम में प्रत्येक दिन आपको हम अपने कार्यक्रम में बाजार भाव के विषय में अवगत कराते हैं। रजनी का इशारा तो पहले ही हो गया है, हमारे किसान भाई भी जानते हैं और भी हमारे साथी की किस प्रकार से हम आज बाजार के भाव में यदि फल और सब्जियों की बात करें तो आजादपुर मंडी की सूचना के आधार पर सेब नब्बे रुपये प्रति किलोग्राम बाजार में उपलब्ध है, अमरूद बीस रुपये प्रति किलोग्राम, अनार सौ रुपये प्रति किलोग्राम, केला अठारह रुपये प्रति किलोग्राम, चीकू बीस रुपये, अंगूर पैंतालीस रुपये, संतरा पचहत्तर रुपये और पपीता उपलब्ध है बाजार में पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम। इसी के साथ बात करें यदि सब्जी की तो आलू पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम, बैंगन बीस रुपये, गाजर बीस रुपये, गोभी पैंतालीस रुपये, लहसुन चालीस रुपये, नींबू सौ रुपये प्रति किलोग्राम, मशरूम भी सौ रुपये प्रति किलोग्राम और प्याज बाजार में उपलब्ध रही दस रुपये प्रति किलोग्राम। तो साथियों, ये तो रहे बाजार भाव। और जैसा कि हमारे साथ डॉक्टर पंडारिया बने हुए हैं, हम जानना चाहेंगे अपने सभी किसान भाई बहनों के लिए कि जो ये तो बात रही कि हमारे जो बच्चे हैं, जो हमारे युवा हैं, जो जाना चाहते हैं शिक्षा क्षेत्र में, लेकिन डॉक्टर साहब अब आपकी ओर से उन किसान भाइयों को क्या संदेश है, आप क्या कहना चाहते हैं उनके अभिभावकों को, माता पिताओं को जो अपने बच्चों को कृषि शिक्षा में भेजना चाहते हैं और इसी के साथ पशुपालन के क्षेत्र में और क्या संभावनाएं हैं?
जी।
मैं सभी अभिभावकों और बच्चों के माता पिता से आग्रह करूंगा कि कृषि शिक्षा के प्रति ज़्यादा उत्साहित होने की ज़रूरत है। और कृषि एक ऐसा विषय है या ऐसा रोजगार है जहां किसानों को और उनके परिवार को अच्छे स्वादिष्ट भोजन तो मिलते ही हैं, पोषण सुरक्षा होता ही है, साथ साथ उनकी जो आजीविका है उसकी भी बढ़िया से आपूर्ति हो सकती है।
जी।
आज कृषि में नए बदलाव की ज़रूरत है। बदलाव तकनीकी बदलाव की ज़रूरत है, जो हमारे साथ काम करने के लिए, बाजार के साथ जुड़ने के लिए जो नए तकनीकों की ज़रूरत है उसकी आवश्यकता है।
जी।
अगर बच्चे पढ़े लिखे होंगे तो वो आपके जो समय समय पर जो आपको निर्णय लेना होता है या जो नए तकनीकों का समागम करना होता है उसमें वो बहुत ही ज़्यादा मददगार होंगे। दूसरा, वो कृषि शिक्षा प्राप्त करने के साथ साथ खुद भी उद्यमी हो सकते हैं। इसमें कई अब अवसर अवसर आ गए हैं जिसमें कि वो अपना स्टार्टअप भी कर सकते हैं।
जी।
मुझे जानकारी हुई कि बहुत सारे युवा अब एग्री स्टार्टअप जिसको कहते हैं, कृषि से आधारित स्टार्टअप जो नए छोटे रोजगार शुरू करना चाहें, उसके भारत सरकार के तरफ से भी कई बढ़ावा दिया जा रहा है और भारत सरकार ने स्किल इंडिया का भी काफ़ी नया आंदोलन किया है।
जी।
उसमें स्टार्टअप एक अपना बहुत महत्वपूर्ण एक अवयव है जो हमारे बच्चे इसको पा करके आगे बढ़ सकते हैं। उसमें अवसर ऐसा होता है कि मान लीजिए किसी को बच्चों का आजकल जो स्मार्टफोन चलाते हैं, कंप्यूटर चलाते हैं, लैपटॉप चलाते हैं, काफ़ी ज़्यादा उन लोग कंप्यूटर का जानकारी है, तो उससे जुड़े जो आज किसानों को समय समय पर चाहिए कि कब हमें जानकारी मिल सके, तो वो कुछ इस तरह से बता सकते हैं कि नया मोबाइल ऐप बना सकते हैं। इस तरह का स्टार्टअप आज बच्चे बना रहे हैं।
जी।
उसी तरह से अगर कुछ बच्चों में चाहिए कि और अच्छा इनकम कर सकते हैं, घर में रह करके माता पिता को भी और सुदृढ़ कर सकते हैं, तो पशुपालन एक बहुत अच्छा विषय है। तो पशुपालन के लिए अगर बच्चे कुछ डिग्री ले लेते हैं, चालीस से अधिक पूरे देश में ऐसे कॉलेजेज हैं जहां पर पशुपालन के माध्यम से डिग्री दी जाती है और उसमें अवसर ये है कि पशुपालन कर सकते हैं, अच्छे तरह के नस्ल के गाय भैंस रख सकते हैं, उसका दूध का प्रसंस्करण करके पनीर बना करके प्रसंस्करण आधारित भी उद्यम कर सकते हैं।
तो ये थे Kisan Ki Baat में कार्यक्रम का आज का जो विषय था, कृषि शिक्षा और उसमें रोजगार की संभावनाएं। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगी और इसी के साथ अमित जी हम ले विदा।
बिल्कुल हमारे सभी साथियों को नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।